wee cool free solo x2 का आज में फुल रिव्यू करने वालो मैंने wee cool free solo का x3 का मैंने रिव्यू किया है मेरे second channel पर है जिसका मैंने फुल रिव्यू किया हूँ है वो भी काफी impressive है यह भी काफी impressive है actually मैं आपको बता दू कि जितेने भी जो touch controls जो भी earbuds होते हैं उसके price ज्यादा ही होती है अगर आप एक touch control अगर आप लेना चोब touch control का फाइदा यह कि आपको button press का आपको इतना problem नहीं आएगा बट आपको एक चीज़ ध्यान में रखना है अगर आपका हाध कीला होता है उस वक्त आपको problem देगा यह तो वो चीज़ का आपको ज़रा ध्यान रखना पड़ेगा इसक आपको यहीं बोलूँगा कि आप touch control वाला थोड़ा skip क्यूं करें कि विकॉज आपको पता है कि जबी पानी वगयरा तो उसका touch भी खराब हो सकता है क्योंकि touch उतना खास नहीं होता यह सारे जितने भी airbirds है उनके लेकिन आज मैं इसके airbirds के full review करके बताऊंगा आपको क्योंकि मैं यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ जितने भी जो value for money आपको कम पैसा डालना पड़े और ज्यादा आपको value आपको मिले तो मेरा वही मेरा कोशिश होता है क्योंकि मैंने बहुत सारे airbirds मैंने अपने इसमें मैंने देख लिया हूँ और मैंने वीडियो बना के रखा है तो उसमें से आपको बहुत सारे आपको airbirds मिलेगा तो यह काफी बढ़िया मुझे option लगा है आज इस airbird का आज मैं रिव्यू करता हूँ इस airbird में आपको मिलते है 48 hours of play time जिससे क्या होगा कि आपका यह 3 दिन तक heavy usage पर आपको आपका आराम से चला जाएगा heavy usage करोगे और आपको battery charge करने मिलेकर आपको एक सीस अपको ध्यान में रखना पड़ेगा जो बैटरी जो चार्ज होगे वह एक से देड़ गंटा आपका लेगा जो की इनफ है आप हर रात के दिन आप इसे चार्ज के लिए रख सकते हो और एक गंटे दे गंटे में दो करना पड़ेगा कि आपका कई पर यह कई दब ना जाए और इसकी जो टच कंट्रोल से इस पर आपको ध्यान रखना पड़ेगा क्योंकि जब टच है कभी का बार वो काम भी नहीं करता है that is the reason में आपको आने वाले टाइव आगे मैं आपको बताता हूं कि क्या करना है तो इसकी जो बिल कॉलिटी है that is according to the price मुझे थोड़ा कम लगा है बात करते है यहाँ पर इसके जो कंट्रोल से आपको पता है टच ही होता है सिंगल प्रेस होता है डबल प्रेस होता है तो यहाँ पर यह एक दिक्कत है कि अगर आप थर्ड प्रेस करोगे तो थर्ड प्रेस कि मुझे काफी अच्छा लगा इसका base quality surrounding deep base मतलब मैं आप मों बोलूँगा कि जो मैं अभी आप जो use कर रहे हो neckband बिल्कुल उसी के तरह quality है फिर भी justify कोई ऐसा issue आपको नहीं मिलेगा call quality मतलब आप सोचो कि आप neckband या airbird आप पुरे कान में रख रहे हो तो आपका आवाज आप कितने भी दीरे बात करोगे आपका आवस बराबर वहां तक पहुचेगा और बराबर आपका बहुत ही आराम से आप किसी से भी बात कर सकते हो तो यह मुझे बहुत अच्छा लगा इसका call quality में मुझे कोई problem नहीं लगा इसके बात करते है बैटरी की तो आपको लग भ अनमें से कई सारे ऐसे ऐरबर्ट से जो कि कम प्राइज में हैं और इससे ज्यादा वैलियू आपको प्रोवाइड कर रही है तो मैं चाहूंगा कि आप और देखे मेरे चैनल पर आपको बहुत सारे आपको अइरबर्ट साफको मिलेंगे अब अगर आप लेना चाहते हो तो यह Airbnb अगर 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 मैं होता तो 1200 रुपए के प्राइस में मैं कुछ और ट्राय करताँ जिस से मेरे को काफी जादा value और भी मिलें वैसा यह value for full value for money है मैं बिलकुल भी इंकार नहीं कर रहा हूँ लेकिन दो तिन प्रोड़क्ट मैंने ऐसे देखे है जो इससे भी जादा आपको स्पेसिफिकेशन आपको दे रहे है